दोस्तो आज की इस भागदोड भरी दुनिया में हम लोगों ने अपने स्वास्ते का ख्याल रखना बिल्कुल ही छोड़ दिया है दिन भर में हम छोटी छोटी इस तरह की नाजाने कितनी ही गलतिया कर जाते हैं जिन गलतियों का असर हमें तुरंत दिखाई ने दे कर भविश्य में जाकर दिखाई देता है अगर हम बच्पन या जवानी से ही कुछ गलतियों को नजर अंदाज ना करके सेहत के पिर्ती जागुरुक रहें तो बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं अब जैसे की हमें से कुछ लोग जल्द बाजी में सुभे नास्ते में कुछ प्रोटीन युक्त नास्ता करने के बज़ाए चाई के साथ रोटी खाना सुरू कर देते हैं जबकि ये बिल्कुल गलत है क्योंकि चाय के साथ सुभा में रोटी खाने से हमारे सरीर को कोई भी पोसक तत्व नहीं मिल पाता है और जबकि हमारे सरीर को सुभा में पोसक तत्व से भरपूर अगर नास्ता नहीं मिलता है तो हमारे पूरे दिन की एनरजी डाउन रहती है और हम आलस से बरे रहते हैं काम में अच्छे से हमारा मन नहीं लग पाता है और अगर हम सुभा में प्रोटीन और कार्बो हाइडरेट वाले नास्ते को करते हैं तो हम पूरे दिन में कारिय करने की पूरी सक्ती ले लेते हैं इसलिए सुभा के समय हमें जल्दी में कोई नास्ता करना भी है तो दही के साथ रोटी खानी चाहिए सबजी के साथ रोटी खानी चाहिए दूद और पनीर का इस्तिमाल कर सकते हैं दलिया खा सकते हैं लेकिन चाय के साथ रोटी ना लेकर आप इन सभी नास्ते को सुबह में कर सकते हैं वैसे भी चाय में कैफीन होता है और कैफीन को सुबह सुबह लेना अच्छा नहीं होता है क्योंकि कैफीन हमारे सरीर के लिए बेहद ही खतरनाक होता है तो दोस्तो यही थी आजगी जानकारी, कमेंट करके जरूर बताएं जानकारी कैसी लगी और चैनल को सक्स्राइब करना ना भूलें